Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके Hall Ticket के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कंफ्यूजन बना हुआ है कि हमारा जो Hall Ticket है वो अभी रिलीज़ नहीं किया गया है। हमारे एग्ज़ाम 22 जुलाई से स्टार्ट होने वाले हैं, पर हमारा Hall Ticket अभी तक क्यों नहीं आया है? तो दोस्तों, आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आपके Hall Ticket के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि 22 जुलाई से आपके एग्ज़ाम है, पर आपका Hall Ticket अभी नहीं आया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट है जिसमें बताया जा रहा है कि आपका Hall Ticket आ गया है, पर आपका Hall Ticket अभी नहीं आया है। तो आप उस फेक न्यूज़ में ना जाएं, क्योंकि जब भी आपका Hall Ticket आएगा तो यहाँ पर आपको IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर अलर्ट वाले सेक्शन में शो होगा कि आपका Hall Ticket आ चुका है। प्लस जब आप यहाँ पर नीचे जाएंगे, यहाँ पर रिजल्ट वाले सेक्शन में जाएंगे, यहाँ पर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर Hall Ticket पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नज़र आ जाएगा अगर Hall Ticket आ गया होगा। पर यहाँ पर अभी पुराना Hall Ticket शो हो रहा है दिसंबर 2021 का। तो यहाँ पर अभी आप किसी भी फेक न्यूज़ में ना जाएं, अभी आपका Hall Ticket नहीं आया है, क्योंकि बहुत सारी फेक न्यूज़ ऐसी आ रही है कि आपका Hall Ticket आ गया है। और मेरे से बहुत सारे स्टूडेंट बार बार पूछ रहे हैं कि हम अपना Hall Ticket डाउनलोड कर रहे हैं पर हमारा Hall Ticket डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो आपका Hall Ticket अभी नहीं आया है। जब Hall Ticket आएगा तो IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहले से ही शो हो जाएगा, और Hall Ticket जब आएगा तो मैं आपको अपनी वीडियो के माध्यम से भी बता दूंगा। पर अभी आपका कोई भी Hall Ticket नहीं आया है, इसलिए आपको किसी भी कंफ्यूजन में नहीं रहना और किसी भी फेक न्यूज़ में नहीं जाना है। अब बात करते हैं कि आपका Hall Ticket कब आएगा। तो जैसा कि आप जानते हैं कि अभी आपका Hall Ticket जो है वो अभी आ जाना चाहिए था, क्योंकि आपकी डेट शीट में भी लिखा है, आपके एग्ज़ाम फॉर्म में भी लिखा है कि कि एग्ज़ाम से एक वीक या दस दिन पहले आपका Hall Ticket रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो इस हिसाब से आपका 12 जुलाई के बाद Hall Ticket आ जाना चाहिए था, पर अभी तक आपका Hall Ticket नहीं आया है, क्योंकि ऐसा कि आप जानते हैं कि IGNOU में हर बार देरी होती है। लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ था कि एग्ज़ाम से तीन दिन पहले Hall Ticket जारी किया गया था। और जैसा कि आप जानते हैं कि 16 जुलाई को सैटरडे और 17 जुलाई को संडे था, और सैटरडे और संडे को, सैटरडे को तो ज़्यादातर काम नहीं होता और सैटरडे संडे को कोई भी नोटिस जल्दी रिलीज़ नहीं किया जाता है, इसलिए सैटरडे संडे को आपका नोटिस रिलीज़ नहीं किया गया है। अगर आपका Hall Ticket आएगा तो 18 जुलाई के बाद रिलीज़ किया जाएगा, यानी कि हम कह सकते हैं कि 18 जुलाई यानी मंडे के दिन आपका Hall Ticket आ जाएगा। मंडे के दिन भी आ सकता है, ट्यूसडे के दिन भी आ सकता है, यानी कि मंडे या ट्यूसडे को आपका Hall Ticket जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि 22 जुलाई से आपके एग्ज़ाम भी है। इसका एक और कारण भी है, क्योंकि सभी के एग्ज़ाम 22 जुलाई से नहीं है, किसी का 23 जुलाई से, किसी का 24 जुलाई से, किसी का 1 अगस्त से भी एग्ज़ाम है, इसलिए आपका जो Hall Ticket है वो 18 जुलाई के बाद कभी भी रिलीज़ किया जा सकता है।
पर 100% तो नहीं, पर 99% 18 जुलाई को या 19 जुलाई को आपका Hall Ticket रिलीज़ कर दिया जाएगा। इसके बाद आपका जैसे ही Hall Ticket आएगा, मैं अपनी वीडियो के माध्यम से आपको बता दूंगा कि आपका जो Hall Ticket है वो रिलीज़ किया जा चुका है। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि Hall Ticket अभी इसलिए नहीं आया क्योंकि सैटरडे ऑफ रहता है, संडे भी ऑफ रहता है, इस दिन कोई भी नोटिस जल्दी रिलीज़ नहीं किया जाता है और आपका जो Hall Ticket है वो मंडे तक रिलीज़ किया जा सकता है, इसलिए आप थोड़ा और वेट करें, इसके बाद आपका Hall Ticket आ जाए। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।